Hello teachers, welcome to YouTube channel Eduwizz Academy. I am Amit Kumar Shami. I hope you are well and healthy. आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है दोस्तों, क्योंकि आज हम डिस्कस करेंगे EMRS के NEP 2020 के सभी के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक है। और NEP सिर्फ और सिर्फ EMRS में नहीं, जितने भी आपके टीचिंग एग्जाम्स होंगे सब में NEP से रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे। EMRS में आपके 5 मार्क्स के इसमें से क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। 5 मार्क्स का वेटेज है NEP का। और आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आप हमें सोशल मीडिया हैंडल पर ज्वाइन कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर और टेलीग्राम चैनल पर भी। इस पीपीटी को मैं पीडीएफ की फॉर्म में अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा, आप चाहें तो वहां से डाउनलोड कर लेना और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको वहां पर मिल जाएंगे, ठीक है। देखिए, हम क्वेश्चन करेंगे आज 40 टू 45 NEP से रिलेटेड, लेकिन उससे पहले NEP के बेस को समझना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो पाँच से पाँच से दस मिनट लूँगा आपके, उसके बाद क्वेश्चन पे चलते हैं। कल मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि करिकुलम और सिलेबस में क्या डिफरेंस है, ठीक है। वैसे आप सबको पता है, मुझे पता है, लेकिन फिर भी एक बार डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, करिकुलम क्या एक वाइडर कंसेप्ट है जिसमें करिकुलम में ऑल एक्टिविटी, जितनी भी एक्टिविटीज़ होती हैं स्कूल में, सब करिकुलम के अंतर्गत आती है। लेकिन सिलेबस में क्या होता है, सिलेबस एक नैरो कंसेप्ट है जिसमें जो क्लासरूम में जो स्टडी मटेरियल पढ़ाया जा रहा है वो सिलेबस के अंतर्गत आता है, पहली बात। दूसरी बात, करिकुलम बात करता है ओवरऑल डेवलपमेंट की और सिलेबस बात कर रहा है, बढ़ता है, करता है कॉग्निटिव डेवलपमेंट और हद से हद बात करेगा तो साइकोमोटर डेवलपमेंट की, मतलब फिजिकल, ठीक है, फिजिकल डेवलपमेंट की। करिकुलम में बात होगी कौन कौन सी, कॉग्निटिव, इफेक्टिव एंड साइकोमोटर, मतलब संज्ञानात्मक विकास, और ये क्या इमोशनल डेवलपमेंट है और ये क्या फिजिकल डेवलपमेंट, तीनों की बात करते हैं, ठीक है। और सिलेबस क्या क्या है, कॉग्निटिव डेवलपमेंट, सिर्फ संज्ञानात्मक विकास की बात करेगा सिलेबस। करिकुलम अपने आप में कंप्लीट पैकेज है और सिलेबस क्या है, उसका एक हिस्सा मात्र है। यहाँ तक समझ में आया? कोई भी दिक्कत? आगे चलें। चलिए देखिए, NEP में सबसे पहले एक बात समझ में आए, बहुत अच्छे समझिए कि क्या हुआ। 1985 में मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, ठीक है, को ट्रांसफॉर्म कर दिया किसमें, एमएचआरडी में। एमएचआरडी मतलब ministry of human resources and development. कब किया? 1985 में। किसके थ्रू हुआ? राजीव गांधी ने किया था।
ठीक है। अब इसीलिए एमएचआरडी ने NEP 1986, ठीक है, जो NEP 1986 आया था वो किसके थ्रू आया था? एमएचआरडी के थ्रू, ठीक है, ministry of human resources and development. उसके बाद 2020 में एमएचआरडी इसका नाम दोबारा बदलकर कर दिया मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। इसका मतलब है कि एमएचआरडी का नाम पहले भी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन था, ठीक है, ये बात ध्यान रखना। और ये किया है किसने? ये नरेंद्र मोदी जी ने किया है। समझ में आ गया? कोई दिक्कत नहीं। तो 1986 वाला जो है NEP वो एमएचआरडी ने निकाला था, और ये जो है NEP 2020 ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के थ्रू है, ठीक। अब बात करते हैं जो स्ट्रक्चर में जो भी चेंज आया है वो हम थोड़ा सा देख लेते हैं। देखिए जो फॉर्मेट था पहले था टेन प्लस टू का फॉर्मेट, टेन प्लस टू का था, जिसमें 6 से 16 वर्ष तक देखा जाता था, उसके बाद 16 से 18 वर्ष, मतलब 10वीं प्लस 2 12वीं, सिंपल। ये स्कूल से रिलेटेड था। अब क्या हुआ है, जो new pedagogical and curriculum structure है जो है वो क्या करती है, 3 साल जो आंगनवाड़ी है उसको भी देखती है, प्री स्कूल देखती है, और 12 साल आपके स्कूल को भी देखती है। तो इसको कैसे किया गया है, five plus three plus three plus four, ये याद रखिएगा, five plus three plus three plus four. अब आप अपने तरीके से याद कर सकते हैं, कैसे भी याद करें, लेकिन ये एकदम याद रखने वाली बात है, इसको भूलना नहीं है। अब इस 5 को भी 2 पार्ट में कन्वर्ट किया है, कैसे कैसे डिवाइड कैसे कर दिया है, जो 3 साल आंगनवाड़ी के और ये फर्स्ट एंड सेकंड क्लास बच्चा इसमें, इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं फाउंडेशनल स्टेज। क्या बोलते हैं? फाउंडेशनल स्टेज। इसको क्या बोलते हैं? मूलभूत चरण, मूलभूत चरण, चूर्ण नहीं चरण, ठीक है। उसके बाद आता है प्रिपेरेटरी स्टेज, ये 3 साल होती है, 8 से 11 साल, ठीक है, 8 से 11 वर्ष की उम्र होती है। ये क्या होता है? प्रारंभिक चरण होता है, ठीक है। उसके बाद आती है मिडिल स्टेज, मध्य स्टेज, मध्य चरण, उसके बाद माध्यमिक चरण आता है, ठीक है। ये 11 से 14 वर्ष और ये 14 से 18 वर्ष। मतलब कुल कहने का मतलब है सिर्फ इसमें बच्चा क्लास से ही स्टार्ट नहीं होता इसका, ठीक है। इसमें आपको जो प्री स्कूल है, आंगनबाड़ी है, उसमें भी बच्चे के डेवलपमेंट के बारे में, उसके चहुमुखी विकास के बारे में NEP बात करता है, ठीक। कोई दिक्कत नहीं।
देखिए 360 डिग्री असेसमेंट, ये एकदम रट लीजिएगा, भूलना नहीं है, ठीक है। जहां पर भी क्वेश्चन में 360 डिग्री आ जाए वहां पर आपके कान खड़े हो जाने चाहिए एकदम, ठीक है। ये क्या होता है? सेल्फ असेसमेंट। असेसमेंट क्या होता है? आकलन करना, मतलब बच्चा स्व आकलन, खुद का आकलन करे, जो पीयर ग्रुप है उसका वो वो बताए कि उसको क्या क्या आता है क्या नहीं आता, वो वो पीयर आकलन करे और टीचर भी आकलन करे, ठीक है। तो उसका जो आकलन होना चाहिए वो 360 डिग्री में होना चाहिए, ठीक है। चारों तरफ से उसका आकलन करके तब उसका रिपोर्ट कार्ड जो होना चाहिए वो बनना चाहिए, ठीक है। अब ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने एक चीज़ और निकाली है, परख, ठीक है। जो एग्जामिनेशन रिफॉर्म हुआ है उसमें परख की बात की गई है। परख की फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए। पी से बात करते हैं <clears throat> परफॉर्मेंस, ठीक है, ए असेसमेंट है, तो performance assessment review and analyse of education for holistic development. यहाँ पर बात हो रही है होलिस्टिक डेवलपमेंट, मतलब ओवरऑल डेवलपमेंट की बात की गई है, ठीक है। तो परख मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने निकाला है, इसको ध्यान रखिएगा, इसकी फुल फॉर्म। नेक्स्ट है, NEP ने एक और चीज़ निकाली, होलिस्टिक प्रोग्रेस कार्ड, जिसमें हम क्या करते हैं, इवेलुएट करते हैं, एवेल्युएट करते हैं क्या, कॉग्निटिव डेवलपमेंट की, इफेक्टिव इमोशनल डेवलपमेंट और साइकोमोटर डेवलपमेंट, तीनों का, ठीक है, प्रोग्रेस कार्ड बना के देते हैं। अब बात करते हैं NEP-2020 और क्या बात करता है, ये बात करता है कि जो किताबों का सिलेबस है, किताबों के बोझ को कम करके उसकी क्वांटिटी कम की जाए, क्वालिटी को बढ़ाया जाए। एक ओवरऑल डेवलपमेंट होना चाहिए बच्चे का, सिर्फ और सिर्फ कॉग्निटिव डेवलपमेंट नहीं होनी चाहिए, उसका फिजिकल डेवलपमेंट भी होना चाहिए, इमोशनल डेवलपमेंट भी होना चाहिए। बच्चा प्रेशर में ना पड़े, ठीक है, क्योंकि चाइल्ड सेंटर्ड, ठीक है, जो हमारी पॉलिसी है वो चाइल्ड सेंटर्ड है। बस अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस। ये चीज़ और देख लीजिए, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। ये क्या है? ये है no language is being imposed, बच्चे पर कोई भी भाषा थोपी नहीं जानी चाहिए, ना इंग्लिश, ना हिंदी, ना मराठी, ना तेलुगु, कुछ भी, कोई भी भाषा हो वो थोपी नहीं जानी चाहिए कि आपको ये पढ़नी ही पढ़नी है। जो बच्चे का मन करेगा वो पढ़े। दूसरी बात, फिफ्थ क्लास तक बच्चा मदर टंग, उसकी मदर टंग हो या रीजनल लैंग्वेज हो, उसको यूज़ करने का उसको पूरा मौका देना चाहिए, ताकि जब क्लास में बच्चे अलग-अलग जगह से आएंगे, ठीक है, अपनी अपनी अलग-अलग लैंग्वेज लेके आएंगे, तो बच्चे आपस में सीखेंगे उससे, ठीक है। वो उस चीज़ को कम नहीं करेगा, उस चीज़ को और बढ़ाएगा, बच्चे के डेवलपमेंट में हेल्प करेगा, ठीक है। उसके बाद आती है, देखिए जितनी भी क्लासिकल लैंग्वेज है, क्लासिकल लैंग्वेज अब हम क्या है, कल्चरल लैंग्वेज, ये कल्चरल लैंग्वेज कौन सी है, ये जो धीरे धीरे ख़त्म होती जा रही है, जैसे संस्कृत हो गया, ठीक है, ये आप एक ऑप्शनल के एक एक सोच निकाली गई है कि इससे क्या हुआ कि इन लैंग्वेज को आप आगे ले सकते हैं एक ऑप्शनल लैंग्वेज के थ्रू, ठीक है, ताकि लोग प्रोत्साहित हों और इन लैंग्वेज को सीखें दोबारा, ठीक है। Third language formula, third language कौन सा हो गया आपका? इंग्लिश हो गया, हिंदी हो गया, और कोई भी आपकी 22 भाषाओं में से कोई भी एक भाषा जो आप चूज करना चाहें, ठीक है, वो हो गया। आगे क्या है, multilingual flexibility is still in the basis of the NEP 2020। मतलब बच्चों को जितनी ज़्यादा भाषाएं आएंगी उतना ही उसका डेवलपमेंट में हेल्प होगी, ना कि कमी आएगी। तो बच्चे जितनी भाषा ज़्यादा भाषा सीख सकते हैं वो बहुत अच्छी बात है। लास्ट बात क्या कही गई है इसमें, इंडियन साइन लैंग्वेज जो बच्चे बोल नहीं पाते हैं उनके लिए एक साइन लैंग्वेज का यूज़ किया गया है और उनको किसी अलग स्कूल में नहीं उसी विद्यालय में पढ़ाने की पूरी पूरी कोशिश की जाएगी और की जा रही है। मतलब यही चीज़ है कि उनको उस स्कूल में पढ़ाना है और इंडियन साइन लैंग्वेज को भी प्रोत्साहन दिया गया है, ये चीज़ होगी। अब इसमें से आपको क्या-क्या चीज़ें याद रखनी चाहिए, देखिए टर्म बता रहा हूँ मैं। पहली बात ये रहा, एक तो फ्लेक्सिबिलिटी जहाँ आए वहाँ पर, ठीक है। दूसरी बात है आपका मदर टंग जहाँ पर आए वो चीज़ देखनी बहुत ज़रूरी है, धीरे धीरे पता पड़ेगा। अब आते हैं आगे, अब बात करते हैं हम क्वेश्चंस की। ये आपका पहला क्वेश्चन है, सिंपल सी बात है, लड्डू क्वेश्चन एकदम, कि what is the structure of school education as recommended by the NEP 2020। Structure कैसी है? पहले 10+2 थी, अब कैसी है हम सबको पता है कैसी है, 5+3+3+4, कोई दिक्कत नहीं। तो इसका जो ऑप्शन है वो फर्स्ट है, वो करेक्ट है, कोई दिक्कत यहाँ तक। देखिए अब आते हैं मेन क्वेश्चंस पर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है to ensure retention of students from socio economically disadvantaged group, NEP 2020 proposes the curriculum pedagogy. मतलब जो बच्चे हाशिए पर हैं, चाहे वो सामाजिक रूप से, आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं, या किसी भी रूप से वो कमज़ोर हैं, इसलिए NEP का जो करिकुलम है या सिलेबस है वो कैसा होना चाहिए। देखिए मेन बात है हमेशा ध्यान रखना, जो भी NEP 2020 का जो सिलेबस है या करिकुलम है वो चाइल्ड सेंटर्ड है ये, लेकिन यहाँ पर क्या है, एग्जाम सेंटर्ड हो ही नहीं सकता, टेक्स्ट बुक सेंटर्ड बिल्कुल नहीं है। एंगेजिंग एंड कॉन्टेक्चुअल, मतलब बच्चे उससे रिलेट कर पाए ऐसा ही सिलेबस होना चाहिए, सिंपल सी बात है, ताकि वो बच्चे अगर रिलेट कर पाएंगे तो वो समझेंगे और वो चीज़ उनके डेवलपमेंट पे बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। तो ये एक ऑप्शन हो सकता है। आगे देखते हैं स्टैंडर्ड एंड यूनिफॉर्म। स्टैंडर्ड मतलब रिजिडिटी। देखिए जबकि हमारे जो NEP का जो करिकुलम है वो कैसा है, वो फ्लेक्सिबल है, तो जहाँ पर स्टैंडर्ड आए वहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। तो इसका आंसर आएगा, करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, कि बच्चे उनसे क्वेश्चन नंबर सेकंड देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, which of the following statement is proposed in NEP 2020। ठीक है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में निम्न में से कौन सा कथन प्रस्तावित है? क्या है? देखिए, अपनी भा-, अपनी मातृभाषा में शिक्षित होना शैक्षिक और प्रौद्योगिक उन्नति में बाधक है। गलत, बाधक बिल्कुल भी नहीं है भाई, जितनी अपनी मातृभाषा को तो प्रोत्साहन दिया जा रहा है NEP में। सेकंड बोला गया, school should be encourage child to learn a speak English as their first language. बिल्कुल भी नहीं, एज ए फर्स्ट लैंग्वेज उनको कोई भी, कोई भी प्रेशर कर ही नहीं सकता, इनकरेज करेगा ही नहीं। थर्ड है, multilingualism is great cognitive benefits for young students, मतलब बाल विद्यार्थियों के लिए बहुभाषी होने के उच्च संज्ञानात्मक लाभ हैं, बिल्कुल लाभ हैं। अभी हमने बात करी, जितना ज़्यादा बच्चा जितनी भाषाएं सीखेगा उसका डेवलपमेंट उतना ही अच्छा होगा। एक तो ये सही है। आगे है द्विभाषी उपागम, द्विभाषी bilingual approach confuse student and hamper learning. नहीं, उसमें विरोध, विरोध करती है, नहीं करती, उलझन पैदा करती है, बिल्कुल नहीं करती। बाइलिंगुअल जितनी ज़्यादा भाषाएं हमने बात करी तो यहाँ पर क्या आएगा, मल्टीलिंगुअलिज्म, मल्टीलिंगुअल होना चाहिए। ठीक है, तो इसलिए ये आपका ऑप्शन सी एकदम करेक्ट होगा। यहाँ पर कोई भी दिक्कत है? अब क्वेश्चन नंबर थर्ड पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, बड़ा आराम से देखिए। At the primary level National Education Policy NEP 2020 proposes dash as the medium of instruction across the nation. कैसी लैंग्वेज को उन्होंने एम्फेसाइज किया है? तो कैसी लैंग्वेज को प्राइमरी लेवल पर हमने बताया वन टू फाइव तक मदर टंग। कैसी लैंग्वेज? मदर टंग लैंग्वेज या होम लैंग्वेज, उस चीज़ को ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करने की बात कही NEP में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the aim of assessment. Assessment क्या होता है? आकलन करना, ध्यान रखिएगा, ठीक है, आकलन करना किसी का। The aim of assessment according to NEP 2020 is क्या है? टेस्टिंग रोट मेमोराइजेशन। देखिए जहां पर भी NEP में रोट आ जाए वहां पर उसको दूर भाग जाइए, ठीक है, वो क्वेश्चन वो ऑप्शन हो ही नहीं सकता, रटने पर कभी भी NEP ध्यान देता ही नहीं है। दूसरा है मेजरिंग रिप्रोडक्शन एंड रिकॉल, मतलब उसको बार बार रट के उसको दोबारा बार बार दोहराओ, ये चीज़ पर फोकस नहीं करता है। और क्या करता है? थर्ड है कि to support children in the process of learning, ठीक है, बच्चों को सीखने की प्रक्रिया में मदद करना, बिल्कुल इस चीज़ पर बिल्कुल फोकस करेगा। To arrive at parameters to compare children across the country, compare जहां पर कंपैरिजन आ जाए, ठीक है, वो चीज़ थोड़ा सा ध्यान से, कंपैरिजन कभी भी बच्चों का कंपैरिजन नहीं करना चाहिए। तो इसका करेक्ट आंसर होगा C, to support children in the process of learning, बच्चों को सीखने की प्रक्रिया में मदद करने का कार्य, ठीक है, NEP 2020 के अनुसार होता है और इसी चीज़ से उसका मूल्यांकन होता है।
क्वेश्चन नंबर फाइव देख लीजिए। Dash is the comprehensive and integrated flagship programme of the government of India to attain the universal elementary education UEE, universal elementary education in the country in a mission mode. देखिए क्या कहा गया है, डैश एक मिशन मोड में देश के यूनिवर्सल एलिमेंट्री एजुकेशन प्राप्त करने के लिए भारत सरकार का व्यापक और एकीकृत फ्लैगशिप कार्यक्रम क्या था? तो ये था 1986 का एनपीई, ठीक है, नेशनल पॉलिसी ऑफ एजुकेशन, ठीक है, इसको हम NEP बोलते हैं, ठीक है, NEP 1986। क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लीजिए। As per national education policy NEP 2020, education must किस चीज़ पर फोकस करना चाहिए? Be focused only और प्री डिटरमाइंड कंटेंट। प्री डिटरमाइंड का मतलब जो आपके सिलेबस से रिलेटेड हो गया, तो इस चीज़ पर फोकस करता ही नहीं है, सिर्फ सिलेबस पे तो फोकस करेगा नहीं। Focus on problem solving, focus on problem solving पर बिल्कुल फोकस करता है। और क्या किस चीज़ पर फोकस करता है? Develop critical thinking among learner, critical thinking को बिल्कुल इनकरेज करता है, ठीक है, बच्चे के अंदर क्रिटिकल थिंकिंग होना चाहिए, ऐसा नहीं कि किसी ने कुछ कह दिया उस चीज़ को वैसे ही मान लिया, ठीक है, उसके बारे में तर्क बहुत ज़रूर अगर वो सोचेगा तो अच्छी बात है, ठीक है, उस चीज़ पर फोकस किया गया है। और क्या कहा है, और है आपका be inquiry driven and discovery oriented, discovery discovery oriented होना चाहिए और इंक्वायरी ड्राइवन होना चाहिए। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो गया भाई? सेकंड भी थ्री ठीक है, थर्ड भी ठीक है, फोर्थ भी ठीक है। तो सेकंड थर्ड फोर्थ कहाँ पर है, है कहीं? ये आपका ए, ये रहा, पेन चले तो सही, ये रहा, ठीक है, सेकंड थर्ड फोर्थ। यहाँ पर कोई भी चीज़ अभी तक समझ में नहीं आ रही है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक है, आपके लिए ही कमेंट सेक्शन खुला है। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ देख लेते हैं। The shift proposed in national education policy 2020 is from, राष्ट्रीय शिक्षा नीति में, ठीक है, प्रस्तावित बदलाव है क्या? देखो स्टैंडर्डाइजेशन टू फ्लेक्सिबिलिटी, बिल्कुल क्या किया गया है, ये क्या रिजिडिटी मैंने बताया आपको, स्टैंडर्डाइज क्या होता है, टू फ्लेक्सिबिलिटी पे आया, बिल्कुल ये बात सही है।
फॉर्मेटिव टू सम्मेटिव, अब देखिए ये गलत है, क्यों? सबमेटिव मतलब होता है पेन पेंसिल, जबकि वहाँ पर, वहाँ से होके हम ओवरऑल डेवलपमेंट की बात करें तो सिर्फ पेन पेंसिल से रिलेटेड नहीं करता, ये उल्टा हो गया, जबकि इससे उल्टा होता तो सही होता। हम सबमेटिव टू फॉर्मेटिव पे जा रहे हैं, ना कि फॉर्मेटिव टू सबमेटिव पे जा रहे हैं, ध्यान रखना। हम हमेशा हम जा रहे हैं कहाँ से, सबमेटिव टू फॉर्मेटिव जा रहे हैं, ध्यान रखना, ना कि फॉर्मेटिव टू सबमेटिव जा रहे हैं। तो ये ऑप्शन गलत है, क्योंकि सबमेटिव क्या होता है, सबमेटिव होता है पेन पेंसिल, ठीक है, जो पेन पेपर से रिलेटेड होता है मतलब आपका, और ये तो फॉर्मेटिव तो ओवरऑल डेवलपमेंट। तीसरा conceptual understanding to learning for exam, सिर्फ कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग फॉर एग्जाम, सिर्फ एग्जाम के लिए कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए नहीं, सब चीज़ों के लिए होनी चाहिए। और क्या है, multi disciplinary to rigidity, rigidity की तो मैं अभी बात कर रहा था, फ्लेक्सिबल होना चाहिए, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर है फर्स्ट, स्टैंडर्डाइजेशन टू फ्लेक्सिबिलिटी, ठीक है। हम कहाँ आ रहे हैं, मानकीकरण से लचीलापन। NEP 2020 में फ्लेक्सिबिलिटी पर बहुत ज़्यादा फोकस किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8, आप खुद बताइए, बताइए, देखिए क्वेश्चन नंबर देखिए आराम से। National Education Policy 2020 consider multilingualism, जो बहुभाषिता है वो क्या है, as a hindrance of children learning. ये क्या करती है, वो बच्चों को सीखने में एक रुकावट की तरह देखती है, बिल्कुल नहीं, ये तो गलत हो गया ही। As an assets in the classroom, एक एसेट की तरह देखती है, बिल्कुल ठीक है। एक पूंजी की तरह देखती है, क्योंकि जितनी ज़्यादा लैंग्वेजेस होंगी, ठीक है, उतने ही ज़्यादा आपके पास टर्म आएंगे, और टर्म आएंगे तो बच्चों का डेवलपमेंट में वो हेल्प करेंगे, ठीक है। थर्ड क्या है, as an unnecessary complication in teaching learning process, तो कॉम्प्लिकेशन तो कहीं से भी नहीं है। शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया में एक अनावश्यक जटिलता है, बिल्कुल भी नहीं। As the barrier inclusive education, समावेशी शिक्षा में अवरोध उत्पन्न करेगा, बिल्कुल नहीं, बल्कि हेल्प करेगा, उल्टा क्या करेगा, हेल्प करेगा। तो इसका करेक्ट आंसर कौन सा है, ऑप्शन नंबर बी। क्या करेगा, एक एसेट के रूप में काम करेगा। मल्टीलिंगुअलिज्म क्या करेगा, एक एसेट के रूप में काम करेगा। क्वेश्चन नंबर 9 देख लेते हैं। What does NEP 2020 propose to retention of student from socio economical disadvantage group? वही क्वेश्चन दोबारा एक तरीके से, ठीक है, क्वेश्चन बदल बदल के देखेगा। ये क्या कह रहा है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में सामाजिक आर्थिक रूप से वंचित समुदायों में आने वाले विद्यार्थियों के अवधारण के लिए क्या प्रस्तावित कर रहा है? रटकर सीखना, रोट लर्निंग बिल्कुल भी गलत है।
ठीक है, ये तो बिल्कुल गलत है। Standardisation to curriculum and assessment, पाठ्यचर्या एवं मूल्यांकन का मानकीकरण, ये भी गलत है। परफॉर्मेंस ओरिएंटेड टेस्टिंग, ठीक है, सिर्फ परफॉर्मेंस ओरिएंटेड टेस्टिंग होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए। स्टैंडर्डाइजेशन तो मैंने पहले बताया था, जहाँ पर फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए। तो इससे क्या है, आंसर क्या है, रिलेटेबल एंड मीनिंगफुल करिकुलम, संदर्भित और अर्थपूर्ण होना चाहिए उनके लिए, ठीक। रिलेटेबल जब तक नहीं होगा तो बच्चे कनेक्ट, कनेक्ट नहीं कर पाएंगे, जब तक कनेक्ट नहीं कर पाएंगे उन। क्वेश्चन नंबर टेन देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर टेन है, what should the holistic 360 degree multi dimensional progress card, जो holistic 360 degree multi dimensional progress card है NEP ये क्या रिफ्लेक्ट करता है, ये कार्ड क्या रिफ्लेक्ट करता है, कंपैरिजन रिफ्लेक्ट करता है of the student performance with the marks across the state. बिल्कुल भी कंपैरिजन, कंपैरिजन की बात करी ही नहीं गई है, ये कंपैरिजन रिफ्लेक्ट करेगा ही नहीं, ठीक है। दूसरा है progress of the learner in the cognitive, affective and psychomotor. मैंने पहले ही बात की है कैप की, कॉग्निटिव, अफेक्टिव एंड साइकोमोटर, जहां पर ये तीन चीजें हैं, ठीक है, समझ लीजिए एकदम करेक्ट है। तो ये किस चीज़ के लिए रिफ्लेक्ट करता है प्रोग्रेस कार्ड, यही तो रिफ्लेक्ट करता है। ये क्या बत-, बताता है, एक मिनट, ये रहा ऑप्शन बी। ये क्या बताता है कि प्रोग्रेस इन द लर्निंग, कितनी प्रोग्रेस हुई है किस चीज़ में, कॉग्निटिव में, इफेक्टिव एंड साइकोमोटर में, कितनी कितनी प्रोग्रेस हुई है, यही, यही चीज़ रिफ्लेक्ट करता है। लेकिन फिर भी चार ऑप्शन पढ़ लेते हैं एक बार को। थर्ड कहता है correct identification labelling of the students in the 8 point grade scale. पहली बात तो लेबलिंग वर्ड जो है ये कहीं भी आए ये नहीं करना है, लेबलिंग नहीं होती है, ठीक है। Problem areas of the students comprehensive that the parents need to work. अगर पेरेंट्स वर्क करेंगे तो आप क्या करोगे, आप टीचर्स हो, आप क्या करोगे, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, ठीक है। एक मिनट इसको दोबारा देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवंथ देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर इलेवंथ है National Education Policy 2020 propose that, ये क्या प्रपोज करती है। देखिए जहां भी रोट आ जाए पहली बात तो NEP में तो उसको एकदम काट देना, ठीक है। अब बात आते हैं हमारे पास दो ऑप्शन। ये क्या करती है, प्रपोज that कि एक्सपेरिमेंटल लर्निंग जो है should be encourage to promote critical thinking को। जो एक्सपेरिमेंटल लर्निंग है वो किस चीज़ को इनकरेज करेगी, वो प्रमोट करेगी क्रिटिकल थिंकिंग को, एकदम सही है।
ऑप्शन डी, तो ऑप्शन सी तो करेक्ट हो गया हमारा, लेकिन ऑप्शन डी क्या कह रहा है, ये कह रहा है एक्सपेरिमेंटल लर्निंग जो है वो प्रमोट करे रिकॉल को, रट के दोहराने वाले में रिकॉल आता है। यहाँ पर हमने रिकॉल की बात करी ही नहीं है, NEP में रिकॉल की बात हो ही नहीं, क्योंकि जब आप अंडरस्टैंड कर लोगे तो आपको रिकॉल करने की जरूरत पड़ेगी ही नहीं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, देखिए जहां पर भी आपको ऑप्शन में नॉट नॉट दिख जाए, ठीक है, किसी भी क्वेश्चन में अगर आपको नॉट दिख रहा है तो उसको थोड़ा सा ढंग से पढ़िएगा, क्योंकि काफ़ी जो लोग हैं उनके क्वेश्चंस इसी वजह से गलत हो जाते हैं नॉट ना पढ़ के। ठीक है, आपके साथ भी हुआ होगा डेफिनेटली। देखिए which of the following has not promote of the NEP, किस चीज़ को प्रमोट नहीं करता है, ध्यान रखिए। ठीक है, in context of education of students with disabilities, जो बच्चे डिसेबल है, दिव्यांग है, उन बच्चों में, ठीक है, क्या चीज़ प्रमोट नहीं करता उन बच्चों के लिए। देखिए अप्रोप्रिएट इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर तो अच्छा होना चाहिए उनके लिए, उनके लिए इमारती ढांचा अच्छा होना चाहिए, उसके उनके हिसाब से बना होना चाहिए। जो फिजिकली डिसेबल्ड है, ठीक है, तो उनके लिए इमारत एकदम जहाँ पर सीढ़ियाँ नहीं होनी चाहिए, एकदम स्लोप बना होना चाहिए। ठीक है, तो ये चीज़ तो अच्छी है। One on one teacher and tutor, अगर बच्चे को कहीं भी कोई भी दिक्कत आ रही है तो टीचर उनकी हेल्प करे, ये अच्छी बात है, ये तो होना ही चाहिए। लेकिन compulsory special education, special education की बात नहीं की है, इंक्लूसिव एजुकेशन की बात करता है NEP. किसकी बात करता है? इंक्लूसिव एजुकेशन की बात करता है। ठीक है, इंक्लूसिव एजुकेशन की बात करता है। फोर्थ क्या है? ठीक है, तो कंपलसरी एजुकेशन ये नहीं होनी चाहिए। सूटेबल टेक्निकल, जो जितनी भी टेक्निकल चीज़ें हैं, टेक्नोलॉजी कोई भी आ गया आपका, जैसे को सुनने में परेशानी है वो लगाते ना कुछ ईयरबड जैसा, तो वो लगाना, या फिर आप ब्रेल लिपि के लिए कोई सॉफ्टवेयर यूज़ करना, तो यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो लेकिन इसका करेक्ट आंसर क्या है? जो चीज़ NEP अलाउ नहीं करता, प्रमोट नहीं करता, वो नहीं करता। Option third, compulsory special education को नहीं करता, वो इंक्लूसिव एजुकेशन को प्रमोट करता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, NEP प्रपोज किस चीज़ को प्रपोज करता है? Reduction in context of school curriculum, reduction की बात तो की है, किताबों के बोझ को कम करने की बात की है, और किस चीज़ की बात करी है? Increase flexibility in the school curriculum, बिल्कुल फ्लेक्सिबिलिटी की भी बात की है। Emphasize on rote learning, rote की बात जहां पर भी आए उसको काट देना। ठीक है, और क्या करता है? Emphasize on critical thinking, critical thinking पर भी एम्फेसाइज करता है। तो ये कौन सा हो गया? फर्स्ट हो गया, सेकंड हो गया, फोर्थ हो गया। फर्स्ट सेकंड फोर्थ है कहीं, first second fourth, option C आपका करेक्ट हो गया, सिंपल सी बात।
अब क्वेश्चन नंबर 14 देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 14 है, the holistic 360 degree multi dimensional report suggested by NEP 2020 propose. ये क्या करता है? 360 degree multi dimensional report suggest क्या प्रपोज करता है? ये प्रपोज करता है सबमिटिव असेसमेंट। सबमिटिव असेसमेंट मैंने क्या बताया था? पेन पेपर, तो इस चीज़ को प्रपोज नहीं करता है, ठीक है, इस चीज़ को प्रपोज नहीं करता है। असेसमेंट ऑफ रोट मेमोराइजेशन, इसको भी प्रपोज नहीं करता है। Grading of child on the basis of paper pencil, इसको भी नहीं करता है। Inclusion of self assessment and peer assessment, अभी बताया था ना, जो 360 डिग्री में क्या होता है, सेल्फ असेसमेंट भी होता है, पीयर असेसमेंट भी होता है और टीचर असेसमेंट भी होता है। तो सेल्फ असेसमेंट, पीयर असेसमेंट भी इसमें है, तो एकदम डी ऑप्शन जो है वो आपका करेक्ट है, ठीक है। जहाँ पेन पेपर आ गया, सबमिटिव हो गया, बात एक ही हो गई, ठीक है, पेपर पेन हो गया, सबमिटिव हो गया, बात एक ही होगी। और रोट लर्निंग को वैसे ही प्रमोट नहीं करता है, तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। आपने देखा क्वेश्चन एक जैसे ही आ रहे हैं, सिर्फ घुमा घुमा के आ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 15 देखिए, in the context of language national education policy 2020 emphasize, किस चीज़ पर एम्फेसाइज करता है लैंग्वेज में? देखिए एक बात ध्यान रखना, पहले भी कर लेते हैं। देखिए मल्टीलिंगुअलिज्म पर एम्फेसाइज करता है, मोनोलिंगुअलिज्म पर। देखो मल्टीलिंगुअलिज्म तो एम्फेसाइज करता ही है, जितनी ज़्यादा भाषा बच्चों को आएंगी उतना ज़्यादा उनका डेवलपमेंट होगा। मोनोलिंगुअल, सिंगल लैंग्वेज नहीं, English as the medium of instruction across the nation नहीं, इस चीज़ को भी प्रमोट नहीं करता। Hindi as the medium of instruction बिल्कुल भी प्रमोट नहीं करता, वो मल्टीलिंगुअलिज्म को प्रमोट करता है। तो ऑप्शन ए इज करेक्ट, बहुभाषिता को प्रमोट करता है, ठीक है, पूरे देश में, क्योंकि हर कोई इंग्लिश बोल सकता है ऐसी ये भी पॉसिबल नहीं है, हर कोई हिंदी बोल सकता है ये भी पॉसिबल नहीं है। क्वेश्चन नंबर 16 देख लेते हैं, which of the following statement is correct as per NEP 2020। कौन सी स्टेटमेंट कैसी है, करेक्ट है। पहली बात मोनोलिंगुअलिज्म की बात करें तो monolingualism should be practised at all level, monolingualism नहीं होना चाहिए, मल्टीलिंगुअलिज्म होना चाहिए, तो ये तो एक, एक वैसे ही गलत हो गया। दूसरा है emphasize should be placed of rote learning, rote learning की बात नहीं हुई है। Use of technology should be discouraged for divyang student, क्यों डिस्करेज नहीं, इनकरेज करना चाहिए बच्चों को। तो ये भी गलत है। Flexibility should be provided for student, flexibility जहाँ पर फ्लेक्स, मैंने क्या बताया, रिजिडिटी, स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड ये चीज़ आए वो अलग है, उनकी जगह पर क्या होना चाहिए, फ्लेक्सिबिलिटी होना चाहिए बच्चों की। Flexibility should be provided for students of choose their learning, ठीक है, कोई भी लैंग्वेज आप चूज कर सकते हो, उनके लिए बिल्कुल भी छूट होनी चाहिए। तो यहाँ पर क्या है, शिक्षार्थियों को उनके सीखने के पथ और कार्यक्रमों को चुनने के लिए लचीलापन प्रदान करना ये NEP देता है। ठीक, क्वेश्चन नंबर 17 देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 17 है NEP 2020 एम्फेसाइज किस चीज़ पर एम्फेसाइज करता है? Flexible multi level activities based learning, बिल्कुल ठीक है, ठीक है, एकदम फ्लेक्सिबल मल्टी लेवल एक्टिविटीज है। Only the aspect relate to the cognitive, सिर्फ संज्ञानात्मक विकास पर जोर देता नहीं, हमने बात किया किस चीज़ पर, संज्ञानात्मक कॉग्निटिव भी होना चाहिए, इमोशनल भी होना चाहिए और साइकोमोटर भी होना चाहिए। सिर्फ कॉग्निटिव डेवलपमेंट संज्ञानात्मक विकास की बात नहीं करता है, तो ये गलत हो गया। Standardisation of the national curriculum, standardisation नहीं होना चाहिए, फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए, फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए, ठीक है, ये भी गलत हो गया। अगला है measurement of memorisation abilities of children, बच्चों के स्मरण कौशल को मापना, ये भी प्रमोट नहीं करता है। किस चीज़ पर एम्फेसाइज करता है? सिर्फ flexible multi level activities based learning पर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 18 है the purpose of assessment as per NEP 2020 is provided informed on, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार मूल्यांकन का उद्देश्य किसकी जानकारी देता है? How to support the student and in out of the classroom, विद्यार्थियों में कक्षा में और कक्षा के बाहर कैसे सहायता दी जा सकती है, इस चीज़ को प्रोवाइड करता है, बिल्कुल। दूसरा है कंपैरिजन की बात तो NEP करता ही नहीं है, कंपैरिजन ऑफ द स्टूडेंट्स। अगला है the gap and deficiencies in in students learning in accurately identify her failure, ठीक है, विद्यार्थियों को सीखने में कमियों और अभिव्यक्ति की असफलता को पुष्ट पहचान दी जा सके, नहीं, ठीक है, ये भी गलत है। Memorisation capacities of the student, रटने की तो बात हो ही नहीं रही है, मेमोरी रटने की तो बात करता ही नहीं है, ये किस चीज़ की बात करता है, सिर्फ विद्यार्थी को कक्षा में और कक्षा के बाहर सहायता दी जा सकती है, NEP इसकी बात करता है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 19 देख लीजिए। According to the NEP 2020 the emphasize of education should be, ठीक है, NEP के अनुसार शिक्षा को किस पर बल देना चाहिए? कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग पर बिल्कुल ध्यान देना चाहिए, कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग पर ध्यान देना चाहिए, ठीक है, ना कि डीकंस्ट्रक्चुअल। तो ये इसका उल्टा हो गया, इस रोट लर्निंग पर ध्यान देना, लर्निंग फॉर एग्जाम नहीं, लर्निंग टू लर्न, सीखने के लिए सीखना, ठीक है, फोर पिलर्स होते हैं ना, उसकी बात की गई है, लेकिन यहाँ पर सही आंसर क्या है, एम्फेसाइज क्या करता है, education should be conceptual understanding. अगर आप कंसेप्चुअल, आप, आपके कंसेप्ट क्लियर होंगे तो आप किस चीज़ को अच्छे से समझ पाओगे। क्वेश्चन नंबर 20 देख लेते हैं। In the context of assessment, आकलन में NEP क्या प्रपोज करता है? Testing of higher order skill. Higher order skill होता है जैसे एनालाइज हो गया, संश्लेषण हो गया, विश्लेषण हो गया, एनालाइज हो गया, क्रिटिकल थिंकिंग हुआ, ठीक है, तो इनको टेस्ट करता है, बिल्कुल इनको टेस्ट करता है NEP। बाकी क्या है, बाकी ऑप्शन भी देख लेते हैं। रिकॉल, रिकॉल वाली बात मैंने पहले ही बताई, रोट लर्निंग हो गया, रिकॉल हो गया, इन सब चीज़ को कोई बिल्कुल भी प्रोत्साहन नहीं देता है। सबमिटिव असेसमेंट मतलब पेन पेपर वाला हो गया, ये भी गलत। लर्निंग फॉर एग्जाम बिल्कुल गलत है, क्या होता है learning to learn, four pillars होते हैं ना, तो ये भी गलत है। तो सही आंसर आ गया इसका option 1, testing of higher order skill such as analysis and critical thinking. देखिए आपको बात बताऊँ, ब्लूम टेक्सोनोमी थी ना कॉग्निटिव डोमेन वाली, देखिए इसमें हायर ऑर्डर स्किल क्या होता है, देखिए सबसे पहले नॉलेज, बच्चा किस नॉलेज को गेन करे, ठीक है, उस चीज़ को समझे कॉम्प्रिहेंशन में, ठीक है, उसको अप्लाई करना सीखे, ये तीनों चीज़ हो गए। ये हो गया लोअर ऑर्डर थिंकिंग, क्या हो गया ये लोअर ऑर्डर, ऑर्डर, ऑर्डर थिंकिंग हो गया। और बाकी जो ऊपर के तीन हैं ये हाई ऑर्डर थिंकिंग में आते हैं, एच ओ टी हॉट, ठीक है, इसमें क्या आता है एनालाइज, सिंथेसाइज और इवोल्यूशन। किस चीज़ को एनालाइज करना, विश्लेषण करना, संश्लेषण करना और उसको इवैल्यूएट करना, ये हाई ऑर्डर थिंकिंग में आता है जो NEP बात करता है जिसकी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 21 देख लेते हैं। NEP जो होता है, NEP 2020 propose a shift towards, किस तरफ, लर्निंग टू लर्न। मैंने 4 पिलर बताया था, उसमें से एक है लर्निंग टू लर्न, सीखने के लिए सीखना, ठीक है। रोट लर्निंग को वैसे ही प्रोत्साहन नहीं दिया जाता, रोट लर्निंग वैसे ही गलत है। Increase of course content, decrease करने की बात हुई है, हमने पता है। स्टैंडर्डाइजेशन, जबकि फ्लेक्सिबिलिटी की बात हो रही है, ठीक है, तो ये तीनों गलत हैं। सही आंसर है ऑप्शन ए।
क्वेश्चन नंबर 22 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 है, in the context of assessment what kind of report card of students has been proposed in NEP 2020। ये किस तरह के रिपोर्ट कार्ड की बात करता है? NEP बात करता है report card specify relatively performance of students in comparison. Comparison की बात जहां भी हो वहां पर NEP बात कंपैरिजन की करता ही नहीं। सेकंड है report card of student performance in paper and pencil. Paper pencil की बात अलग हटाई क्योंकि बात करता है 360 degree multi dimensional report card की। अभी हम बात कर रहे हैं 360 डिग्री की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये ऑप्शन गलत था, ए गलत था, बी गलत था। लास्ट है सबमेटिव। सबमेटिव मतलब वही पेपर पेन वाली, यूनिडायमेंशनल रिपोर्ट कार्ड नहीं, जबकि बात करते हैं 360 रिपोर्ट कार्ड की, ठीक है। तो option C is correct. Next बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है option number 23, as per NEP 2020 assessment of learners should include the progress as well as uniqueness of learner. Cognitive, social, spiritual. Spiritual की बात नहीं होती है, कोई भी स्पिरिचुअल डोमेन होता ही नहीं है। कॉग्निटिव फिजिकल डोमेन होता है, लेकिन इसमें एक चीज़ गलत है, मतलब दोनों ठीक है, देखते हैं, और इससे भी ज़्यादा अच्छा है कि तो जैसे cognitive, affective and psychomotor, CAP, ठीक है, यहाँ पर इसकी बात आए तो ये ऑप्शन बिल्कुल ठीक है, ठीक है। और एक बात ध्यान रखना, ठीक है, कॉग्निटिव साइकोमोटर में कॉग्निटिव भी बोलते हैं इसको, अगर ये आ, आ जाए स्पेलिंग कॉग्निटिव आ जाए आ जाए तो भी ये ठीक, ये भी ठीक होगा, लेकिन मेनली कैप की बात करते हैं, साइकोमोटर इफेक्टिव और साइकोमोटर, कॉग्निटिव इफेक्टिव और साइकोमोटर की बात की जाती है, ठीक है। ऑप्शन फोर्थ है फिजिकल, साइकोलॉजिकल एंड फिजियोलॉजिकल। देखिए फिजियोलॉजिकल की तो बात की है, लेकिन साइकोलॉजिकल की बात नहीं की है, ठीक है, तो ये वाला गलत हो जाएगा। तो सही आंसर है option C. Option question number 24 देख लेते हैं। देखिए ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा, ठीक है, इससे रिलेटेड आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। देखिए हेतल, हेतल नाम मेनली गुजराती में होता है, तो Hetal speaks Gujarati at home and in fluent in reading and writing the language. The medium of instruction in her school is Hindi, a language she doesn't know, ठीक है, वो हिंदी भाषा को जानती नहीं है। देखो हेतल घर में गुजराती भाषा बोलती है और वह भाषा को पढ़ने और लिखने में उसका प्रवाह है, किसको? गुजराती को। उसके विद्यालय में निर्देश का माध्यम हिंदी है, वह यह भाषा नहीं जानती है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो 2020 है उसके अनुसार इस स्थिति में विद्यालय को क्या करना चाहिए? Hetal should be asked to speak only Hindi. क्या उसको हिंदी बोलने के लिए फोर्स करना चाहिए? नहीं, ये चीज़ NEP नहीं बोलता है, ठीक है, ये गलत हो गया, ठीक। दूसरा है all children should be encourage to respect each others native language. हमने बात की है कि एक दूसरे की नेटिव लैंग्वेज को बिल्कुल रेस्पेक्ट देनी चाहिए और मल्टीलिंगुअलिज्म की बात की है, मल्टीलिंगुअलिज्म की बात की गई है, जो पर ये रहा बहुभाषी, तो ये एकदम ऑप्शन ठीक है। थर्ड क्या है, teacher should ask Hetal to forget whatever he she learn at home. तो ये बात कही नहीं गई, जो भी आप घर पे सीखते हो वो अगर आप अब सारे बच्चे बैठेंगे तो एक दूसरे से कुछ ना कुछ सीखेंगे, तो वो उस चीज़ को बिल्कुल भी ये बात कह ही नहीं सकता टीचर, तो ये तो गलत हो जाएगा। Hetal should be shifted to the section where English is the medium of instruction. नहीं, ऐसे नहीं, इंक्लूसिव एजुकेशन की बात कही है तो ये चीज़ नहीं होगी, ठीक है। तो ऑप्शन क्या करेक्ट है, ये है कि जहाँ पर एक दूसरे की भाषा को रेस्पेक्ट दी जाए, बहुभाषी की बात की गई, ठीक है, बहुभाषी बात। क्वेश्चन नंबर 25 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 है, instead of limit, instead of limiting classroom learning to text book, NEP 2020 suggest that learning and education should be, कैसी होनी चाहिए एजुकेशन? रोट मेमोराइजेशन नहीं, इस टाइप की एजुकेशन होनी ही नहीं चाहिए, ठीक है। Based on increasing student content in 3 month, हर 3 महीने में कोर्स को बढ़ा देना चाहिए, बिल्कुल गलत। ये क्या कह रहा है, देखिए क्वेश्चन दोबारा सुनिए। ये कह रहा है राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 सुझाती है कि कक्षा अधिगम को पाठ्य पुस्तकों तक सीमित रखने की बजाय क्या करना चाहिए, बढ़ा देना चाहिए। Focusing toward inquiry and development of critical thinking, बिल्कुल ठीक है। तो critical thinking development, critical thinking, inquiry, ये सब चीज़ें किस में आएंगी, NEP में आएंगी। ये क्या कह रहा है, खोजबीन और समालोचनात्मक चिंतन के विकास में केंद्रित होना चाहिए, सिर्फ किताबों तक ही बात नहीं रहनी चाहिए। Focusing toward learning of for exam नहीं, मैंने बताया था लर्निंग टू लर्न आएगा, लर्निंग फॉर एग्जाम नहीं आएगा, तो ये गलत। तो करेक्ट आंसर होगा focusing toward inquiry and development of critical thinking. जब तक बच्चों की तार्किक सोच नहीं होगी तब तक बच्चों का डेवलपमेंट नहीं हो पाएगा, ध्यान रखना। क्वेश्चन नंबर 26 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 है NEP 2020 lays emphasize on, किस चीज़ पर एम्फेसाइज करता है? रोट लर्निंग पे नहीं, लर्निंग फॉर एग्जाम पे नहीं, अभी हम बात करते हुए आए हैं, ठीक है। प्रैक्टिस एंड ड्रिल, ये टॉप देखिए ये तीनों एक ऐसे हैं ये जहाँ पर भी ये टर्म आ जाए एकदम गलत। ड्रिल का मतलब उसी को बार बार, जैसे बोलते हैं ना हम दो एकम दो, दो तीन चार, दो तीन छः, बार बार उसी को ड्रिल करते रहते हैं कि इसको बोलो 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 फटाफट बोलो, तो वो चीज़ आपको क्या होगा, आप रट लोगे, लेकिन रटने पर बिल्कुल भी ध्यान देने के लिए मना किया गया। रटने पर क्या है, कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए। अगर आप एक किसी भी चीज़ को समझ लेंगे ना तो उससे रिलेटेड और भी टॉपिक आप क्लियर कर पाएंगे। जैसे मैं यहाँ पर आपको क्वेश्चंस रटवा नहीं रहा हूँ, पहले उसका बेस हमने क्लियर किया है, जब वो समझ में आ गया तो उससे रिलेटेड जितने भी टॉप जितने भी क्वेश्चंस आ रहे हैं हम इजीली करते हुए जा रहे हैं, कोई दिक्कत तो नहीं आ रही है, है ना। तो यही चीज़ है, आप अगर आपके कंसेप्ट क्लियर होगा तो कोई भी दिक्कत नहीं आएगी।
क्वेश्चन नंबर 27 देख लेते हैं। NEP 2020 proposes inclusion of, क्या क्या इंक्लूजन है फॉर असेसमेंट ऑफ चिल्ड्रन। देखिए group work and self assessment बिल्कुल ठीक है, ठीक है, ग्रुप वर्क की भी बात करता है जो पीयर वर्क है, और सेल्फ असेसमेंट की भी बात करता है। प्रोजेक्ट और स्टैंडर्ड टेस्ट, स्टैंडर्ड टेस्ट की बात नहीं होती, स्टैंडर्ड मतलब फ्लेक्सिबल टेस्ट होता है, ठीक है। स्टैंडर्ड टेस्ट में पोर्टफोलियो, पोर्टफोलियो में क्या आता है कि बच्चा जो जो सीखता है, सपोज कीजिए उसने म्यूजिक में कुछ किया है, ठीक है, आप स्विमिंग में कुछ किया है, म्यूजिक में कुछ किया है, किसी भी चीज़ में किया है, और आपका इसमें आपका स्टडी से रिलेटेड सब्जेक्ट में किया गया, टोटल पोर्टफोलियो बनता है कि कहाँ पर है, ठीक है, असेसमेंट जितने भी हुए हैं, ठीक है, सबको मिला के पोर्टफोलियो तो बनता है, लेकिन स्टैंडर्ड टेस्ट नहीं होता है। तो इसमें ये दोनों गलत हो गए। तीसरा है नॉर्म्स रेफरेंट ऑन क्राइटेरियन रेफरेंट, इस चीज़ को बताता हूँ मैं। नॉर्म्स रेफरेंट क्या होता है, ये पर इस चीज़ की बात नहीं होती है। तो सही आंसर है आपका वर्क, ठीक है, ग्रुप वर्क और सेल्फ असेसमेंट। देखिए एक तो होता है एनआरटी और एक होता है सीआरटी। सीआरटी होता है आपका क्राइटेरियन रेफरेंस टेस्ट, जिसमें आपको पास होना चाहिए। हमें पता है कि 33% पे हम पास हो जाएंगे। ये क्राइटेरियन रेफरेंस टेस्ट है कि इतने परसेंट मार्क्स पे आप पास हो जाएंगे जो आता है। और एक होता है नॉर्म्स रेफरेंस टेस्ट, इसमें क्या होता है कि आप की कट ऑफ कहाँ पर गई है। जैसे कोई भी आप एग्जाम देते हैं तो उसकी कट ऑफ बाई चांस गई है, सपोज कीजिए लीजिए कि 90%, 95% से ऊपर वाले बच्चों को ही साइंस मिलेगी, ठीक है, तो पास तो हो गए लेकिन उनका कट ऑफ कम रह गया, तो ये क्या आएगा, नॉर्म्स रेफरेंस टेस्ट में आ गया, ठीक है, समझ में आ गया। Question number 28, which of the following feature is not, फिर ब्लू में दिया वहां पर आपको ब्लू में नहीं देगा या फिर अंडरलाइन करके जरूरी नहीं है दे, ठीक है, तो इसलिए नॉट को ध्यान दीजिएगा, ठीक है। मैं इसको हटा देता हूँ ये दोबारा, हाँ ठीक है। क्वेश्चन नंबर 28 क्या है, which of the following feature is not prescribed in the NEP। क्या चीज प्रिस्क्राइब नहीं की गई है? It is the importance to identify and foster of the unique capabilities of each students, ठीक है, ये क्या है, प्रत्येक विद्यार्थी की विशिष्ट क्षमताओं का पहचानना और बढ़ावा देना महत्वपूर्ण है। इस चीज की बात करता है, बिल्कुल बात करता है।
Emphasis should be placed on conceptual understanding rather than the rote learning. Conceptual understanding की बात करता है NEP, ठीक है, तो ये भी ठीक है। There should be due focused on creativity, critical thinking to encourage logical understanding, making and innovations. तो ये क्या हुआ, ये भी ठीक है भाई, क्रिएटिविटी की तो बात करता ही है। चौथा है teachers should be focused on use of rewards and punishment to promote compliance in children. देखिए जहां पर भी रिवार्ड की बात आ जाए, रिवार्ड और पनिशमेंट की बात, आप टीचर्स हो, आपको पता है कि रिवार्ड गलत चीज़ है, ठीक है, दूसरे वे में तो इसकी बात ये तो गलत है, तो इसका सही आंसर आ गया ऑप्शन डी। बच्चों के अनुपालन को बढ़ावा देने के लिए अध्यापक को इनाम और दंड का इस्तेमाल करना चाहिए, बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, हम सबको पता है, ठीक है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो गया, क्योंकि ये गलत है बाकी सब ठीक है, तो ऑप्शन डी इज करेक्ट, क्योंकि नॉट बोला यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर 29 देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 29 है NEP-2020 एम्फेसाइज किस चीज़ को करता है, फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ करिकुलम, बिल्कुल एम्फेसाइज करता है, करिकुलम में फ्लेक्सिबिलिटी की बात NEP करता है। और क्या स्टैंडर्डाइजेशन, देखिए जहाँ स्टैंडर्डाइजेशन होता है वहाँ पर क्या है, मैंने बताया ये स्टैंडर्डाइज मतलब होता है रिजिड, मतलब फिक्स, ऐसा नहीं है, फ्लेक्सिबिलिटी की बात होती है। डीकॉन्टेक्चुअलाइजेशन, डीकॉन्टेक्चुअलाइजेशन जिसको बोलते हैं कि आपके कैसा होना चाहिए, यहाँ पर आ गया गैर संदर्भीकरण, ये नहीं होना चाहिए, संदर्भीकरण होना चाहिए। रोट लर्निंग इसको वैसे गलत बोलते हैं, ठीक है, ये तो नहीं होता है, ये भी नहीं होता है, ये भी नहीं होता है, तो इसका है फ्लेक्सिबिलिटी इन करिकुलम, ये इस चीज़ पर एम्फेसाइज करता है NEP। क्वेश्चन नंबर 30 देखिए, क्वेश्चन नंबर 30 है, according to NEP the progress card of the students communicated to the parents would be based on norms reference test. मैंने इसकी बात करी नहीं है, ठीक है, ये तो गलत है ही है। क्राइटेरियन रेफरेंस टेस्ट, इसकी बात नहीं करी है। Reflection of relative performance of student of comparison की बात भी नहीं करता है। Reflection of progress as well as the uniqueness of the student, विद्यार्थी की प्रगति और विशिष्टता के प्रतिबिंब करें, ठीक है, रिफ्लेक्शन इसकी बात करता है, ठीक है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार विद्यार्थियों का रिपोर्ट कार्ड जो अभिभावकों को प्रदान किया जाएगा वो कैसा होना चाहिए, वो रिफ्लेक्शन होना चाहिए of the progress as well as the uniqueness of the, आपके बच्चे में क्या काबिलियत है, ठीक है, और वो बच्चा कितना प्रोग्रेस कर रहा है, ठीक है, उसके बारे में आप उनके पेरेंट्स को बता सकते हैं। ऐसा प्रोग्रेस कार्ड होना चाहिए, ना कि कंपैरिजन वाला होना चाहिए।
क्वेश्चन नंबर 31 देखिए, National Education Policy 2020 recommended the student of classical language as, अभी मैंने बताया था स्टार्टिंग में, क्लासिकल लैंग्वेज एज क्या है, language with in three language नहीं, ठीक है। थ्री लैंग्वेज कौन कौन सी होती है, इंग्लिश, हिंदी और मदर टंग, कोई भी हो गया। और कंपलसरी लैंग्वेज नहीं, एज एन एडिशनल ऑप्शन आप उसको कैसे ले सकते हो, संस्कृत को कैसे ले सकते हो कि एडिशनल ऑप्शन में ले सकते हो, ठीक है, ना कि सेकंड लैंग्वेज में। तो करेक्ट ऑप्शन हो गया आपका सी। क्वेश्चन नंबर 32, अब जल्दी जल्दी कर लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 32 देख लेते हैं। NEP 2020 propose that children in primary grade should be taught at home local language, ठीक है, उनको लोकल लैंग्वेज में या होम लैंग्वेज में समझाना चाहिए, बिल्कुल उनकी मदर टंग में समझाना चाहिए। उसके बाद क्या है, चलिए ये तो सही है, ठीक है। There should be one uniform language instruction to primary class, नहीं, ये चीज़ यूनिफॉर्म लैंग्वेज नहीं होनी चाहिए, सब बच्चों की क्षेत्रीय भाषा को भी उनको प्राथमिकता देनी चाहिए। Teacher should be discourage to use bilingual language, नहीं, डिस्करेज तो कर ही नहीं सकते हम, क्योंकि मल्टी मल्टीलिंगुअल लैंग्वेज की बात की गई है। चौथा है multilingual language should be heavily discourage, नहीं, ये एकदम सही है, तो इसका करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन फर्स्ट ए, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 33। क्वेश्चन नंबर 33 है, what should be the underlying principle of assessment according to NEP। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार आकलन के लिए अंतर अंतर्निहित सिद्धांत क्या होना चाहिए? प्राइमरी टेस्टिंग रोट मेमोराइजेशन, जहां पर रोट आ जाए वहां पर उसको अलग हटा दीजिए। Encouraging learning of content only, नहीं, कंटेंट पर सिर्फ फोकस करना चाहिए, नहीं। तीसरा optimization learning and development of all student, ये क्या सभी विद्यार्थियों के लिए उनका सीखने और विकास का अनुकूलन करना, ये एकदम सही, optimization, optimization learning and development for all students, ये एकदम। चौथा है assessing student only into the cognitive domain, नहीं, किस चीज़ में बात करता है, कॉग्निटिव की बात करता है, साइकोमोटर की बात करता है और इमोशनल डोमेन की भी बात करता है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन सी।
क्वेश्चन नंबर 34 देखिए, which of the following is the latest legislation passed in the Indian parliament of people with disability. भारतीय संसद में, ठीक है, दिव्यांग व्यक्तियों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कानून हाल ही में, मतलब हाल ही में मतलब जो लास्ट में जो पारित हुआ है वो क्या है? देखिए इसमें दो ऑप्शन आ सकते हैं आपके। ऑप्शन फर्स्ट है person with disability equal opportunity, मतलब जितने भी डिसेबल है उनको इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए, प्रोटेक्शन ऑफ राइट, ठीक है, एंड फुल पार्टिसिपेशन उनका होना चाहिए, एकदम ऑप्शन ठीक हो सकता है, ठीक है। लेकिन जो है right of person with disability act 2016, अगर ये आए तो ये भी ऑप्शन आपका ठीक है। लेकिन जो बोर्ड में जो, जो आपके एग्जाम पूछा गया था एक में ये क्वेश्चन, तो उसमें क्या है, उसमें ऑप्शन ये सीटेट में मेरे ख्याल से पूछा गया था, तो इसमें पूछा गया था, तो इसमें ऑप्शन बी इनका करेक्ट किया था क्योंकि इसमें ईयर नहीं मेंशन किया था। लेकिन अगर आप में यहाँ क्वेश्चन आए तो आप अगर यहाँ 2016 एक्ट दिया हो तो आप इसको करेक्ट करेंगे, अगर नहीं दिया हो तो आप बी को करेक्ट करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 35 देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 35 है, which of the following statement regarding proportional made by NEP 2020 is not correct. राष्ट्रीय शिक्षा नीति में प्रस्तावित कथनों में से निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? अब कौन सा नहीं है ये देख लेते हैं। अब देखिए NEP 2020 propose that a variety of method and strategies such as a group working and role playing be use of assessment. ये बहुत अच्छा है, group working and role playing बहुत अच्छा तरीका है बच्चों को समझाने के लिए, तो एकदम ऑप्शन करेक्ट है। हम बात करें नॉट करेक्ट की। NEP propose shift from formative to summative. मैंने पहले ही बताया था कि सम्मेटिव होता है पेन पेपर, तो हम उल्टा नहीं जा सकते, हम जाते हैं हम सम्मेटिव टू फॉर्मेटिव, ये ठीक है, लेकिन जो ये ऑप्शन दिया ये गलत है, ठीक है। ऑप्शन थर्ड क्या कहता है? ऑप्शन थर्ड कहता है NEP 2020 propose that apart from assessment by the teacher other way such as self, self assessment and peer assessment should be encouraged. बिल्कुल हमने बात की थी ना, क्या क्या होता है, सेल्फ असेसमेंट, पीयर असेसमेंट और टीचर असेसमेंट, ये तीनों है, ठीक है, तभी तो 360 डिग्री असेसमेंट होगा, तो ये एकदम करेक्ट है। चौथा, NEP propose that report card of the student should be included. देखिए कैप वो हो गया ना, कॉग्निटिव, इफेक्टिव एंड साइकोमोटर, ये ठीक है एकदम, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत।
क्वेश्चन नंबर 36 देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 36 है NEP 2020 state that learning should be कैसी होनी चाहिए? कंटेंट ओरिएंटेड होनी चाहिए, टेक्स्ट बुक ओरिएंटेड होनी चाहिए, एक्सपेरिमेंटल होनी चाहिए, बिहेवियरिस्टिक होनी चाहिए। तो ये कैसी होनी चाहिए आपकी? ये होनी चाहिए एक्सपेरिमेंटल। ठीक है, जितना ज़्यादा प्रयोग कर, करेंगे बच्चे उतना ज़्यादा सीखेंगे। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 37 है, as per National Education Policy 2020 the form of assessment in school should be shift from dash to dash. कैसी होनी चाहिए? तो ये होनी चाहिए समेटिव टू फॉर्मेटिव। अभी बताया ना मैंने कि पेन पेपर से फॉर्मेटिव वे में होनी चाहिए, शिफ्ट होनी चाहिए। तो इसका ऑप्शन करेक्ट ये हो गया। बाकी फॉर्मेटिव टू समेटिव अभी मैंने बताया ये नहीं है, क्या गया ये, ये गलत है। लर्निंग, रोट लर्निंग की जहां भी बात आ जाए उसको अपने आप काट देता। फ्लेक्सिबल अप्रोच होना चाहिए लेकिन रिजिड, फ्लेक्सिबल टू रिजिड नहीं होना चाहिए, रिजिड टू फ्लेक्सिबल होना चाहिए। ठीक है, ये भी उल्टा दे रखा है, तो करेक्ट है ए। मैं सारे ऑप्शन इसलिए पढ़ा रहा हूँ कि बाकी अगर कोई ऑप्शन आए तो आपको ज़्यादा देखने की जरूरत ना पड़े, आपके पास ऑप्शन आए और आप सीधे क्लियर करते जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 38 देखिए, which of the following pedagogical strategies does NEP propose? कौन सी? इंक्वायरी बेस्ड लर्निंग होनी चाहिए, स्टोरी टेलिंग लर्निंग होनी चाहिए। ठीक है, कौन कौन सी? इंक्वायरी बेस्ड होनी चाहिए, बिल्कुल ठीक है। ये स्टोरी टेलिंग बहुत अच्छा तरीका है। और ड्रिल प्रैक्टिस मैंने अभी बताया था, ये तो बिल्कुल गलत है। यहाँ पर ड्रिल वाला आ जाए, ड्रिल एंड प्रैक्टिस वाला, वो NEP में बिल्कुल अलग काट देना ऑप्शन। ठीक है, और क्या है? डिस्कशन बेस्ड क्लासरूम, बिल्कुल। तो है कोई फर्स्ट सेकंड एंड फोर्थ वाला, first second fourth, B, B option correct है। ठीक है, अब चलते हैं आगे। Question number 39, question number 39 है, which of the following statement is not correct in the context of holistic 360 degree multi dimensional report proposed of the assessment of the student NEP 2020। The report will include self and peer assessment, अभी बताया था वही सिंपल। ये कौन कौन सा, आप क्या सेल्फ असेसमेंट हो गया, ये हो गया पीयर असेसमेंट हो गया और ये टीचर असेसमेंट, तो दो तो हैं, तो ये बिल्कुल ठीक है। सेकंड है, the report will include progress of student in the cognitive, affective and psychomotor domain, ये भी ठीक है। The report will form an important link between home and school, बिल्कुल लिंक करता है।
ठीक है, कहाँ गया ये? The report will form the an important link between home and school. The report will focus on individual work only, not include group work. ये गलत है, ग्रुप वर्क भी इंक्लूड होगा। ठीक है, तो ये तीन ठीक है, एक गलत ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 40 देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 40 है, NEP 2020 propose, proposes that education should be कैसी होनी चाहिए? Focused on drill and practice. नहीं, ड्रिल एंड प्रैक्टिस वाली बात तो बिल्कुल जहां भी हो वहां से इसको एकदम काट दो। Inquiry driven and discovery oriented, बिल्कुल यही होनी चाहिए, inquiry driven and discovery oriented होनी। Text book and teacher centred नहीं, चाइल्ड सेंटर्ड होती है। चौथा, oriented toward learning for exam, मैंने बोलता एग्जाम के लिए नहीं, रियल लाइफ में ज़िंदगी में वो क्या सीखता है उस चीज़ से वो मैटर करता है, ना कि किताबी ज्ञान से। क्वेश्चन नंबर 41 है, which of the following does NEP 2020 propose in the context of assessment, आकलन में। ठीक है, सबमिटिव असेसमेंट पर वो करता है नहीं। ठीक है, लर्निंग फॉर एग्जाम इस पर भी नहीं। 360 degree dimensional multi dimensional propose report card, इसी चीज़ की हम बात बार बार कर रहे हैं, 360 डिग्री असेसमेंट की। ठीक है, पेपर एंड पेंसिल बेस्ड जो सबमिटिव हो या पेपर पेंसिल हो, ये एकदम गलत है। ठीक, क्वेश्चन नंबर 42 है, NEP 2020 propose pedagogical shift from किस चीज़ से किस चीज़ में हो, होना चाहिए? कंस्ट्रक्टिविज्म में से बिहेवियरिज्म में नहीं होना चाहिए, संरचनावादी से व्यवहारवादी में नहीं। ठीक है, व्यवहारवादी से संरचनावादी में कन्वर्ट होना चाहिए। रोट लर्निंग टू कंसेप्चुअल, बिल्कुल ये ठीक है, हमें रोट लर्निंग से कहाँ शिफ्ट होना चाहिए? कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग में शिफ्ट होना चाहिए। Inquiry based learning drill, drill practice जहाँ पर भी आए हम काट देंगे। ठीक है, क्योंकि इंक्वायरी बेस्ड हो गया और ड्रिल और प्रैक्टिस हो गया तो यहाँ तो नहीं होगा। चौथा है असेसमेंट फॉर लर्निंग और assessment of learning. Assessment of learning से असेसमेंट, असेसमेंट फॉर लर्निंग की तरफ जाएगा, ना कि उल्टा जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर है बी। ठीक है, तो ये थे आज के क्वेश्चन। आई होप आपको पसंद आई होगी ये वीडियो। इसमें हमने सारे, सारे क्वेश्चंस देखे हैं, जितने भी कंसेप्ट थे इससे रिलेटेड। अगर इसको ढंग से आप वीडियो को ढंग से दोबारा देख लोगे एक बार और, आपके सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, और आपको NEP से रिलेटेड एक भी क्वेश्चन आपके हाथ से नहीं जाने वाला है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, मेरा एफर्ट अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है, देखिए बिना रुके एक लक्ष्य को पालन करना यही सफलता का रहस्य है, सिंपल सी बात है। अगर आप कोई भी आपका टारगेट है, कोई एम है, ठीक है, तो उसको अचीव करने के लिए आप सिंपल लगे रहो। जैसे।